हेलो दोस्तों, welcome back to the Daily Dozze box. दोस्तों, सुना है इस बार बोर्ड परीक्षा दो बार में होगी। अगर आप Class 10th या class 12th में हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। कैसे होगी इस बात को जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप Class 10th board exam में हैं इस बार, यानी कि 2025 और 26, अगर आप Class 10th और class 12th में पढ़ाई करने वाले हैं तो आपके लिए बहुत बड़ा एक अपॉर्चुनिटी है, एक बहुत बड़ा माइलस्टोन साबित होने वाला है। अब इसको माइलस्टोन कहेंगे या फिर बेड़ा गर्क कहेंगे, इस चीज़ को बस बुद्धि के अनुसार समझने की बात है। मान लीजिए आप Class 10th में हैं और 2025-26 में आप बोर्ड परीक्षा देंगे, या फिर class 12th में हैं और 2025 और 26 में बोर्ड परीक्षा देंगे, तो भारत के शिक्षा मंत्रालय की लगभग इस मामले पर सहमति बन चुकी है। शिक्षा मंत्रालय जेईई की तर्ज पर आप लोगों की परीक्षाएँ कराने का विचार कर रहा है। कैसे, इस बात को हम एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। सबसे पहले मान लीजिए आप बोर्ड परीक्षा देंगे तो वो परीक्षा आपकी दो बार में होगी, यानी कि जो विद्यार्थी बोर्ड परीक्षा में है वो दो बार एलिजिबल होगा परीक्षा देने के लिए। मान लो एक परीक्षा जनवरी में हो गई और दूसरी परीक्षा ठीक दो महीने के बाद अप्रैल में होगी, फरवरी मार्च और फिर अप्रैल में वो परीक्षा हो जाएगी। जिस परीक्षा में उसका स्कोर बेहतर होगा वही परीक्षा लास्ट मानी जाएगी और वही नंबर उसके मार्कशीट पर लिख के आएँगे। यानी कि जेईई की तर्ज पर बोर्ड परीक्षाएँ शिक्षा मंत्रालय दो बार दो मौके दो चांस देने के बिल्कुल तैयारी कर रहा है अभ्यर्थियों के लिए। तो ये आपके लिए एक बेहतर अवसर हो सकता है उन अभ्यर्थियों के लिए जिनका स्कोर कम रहता है। हो सकता है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में उनका स्कोर कम रह जाए तो दूसरा अटेम्प्ट उनको मिल जाएगा, या फिर फर्स्ट अटेम्प्ट क्लियर ही ना कर पाए तो फिर दूसरा अटेम्प्ट उनके लिए इंतजार कर रहा होगा और वो आसानी से उस अटेम्प्ट में ज़्यादा मेहनत करके अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो दो मौके मिलेंगे अगर पूरी तरीके से सहमति बनी, सीबीएसई बोर्ड और अन्य जो राज्यों के बोर्ड हैं अगर उनमें आपस में सहमति बन गई तो ये भारत के जो शिक्षा का क्षेत्र है उसमें एक बहुत बड़ा कदम होने वाला है। बहुत बड़ा कदम मान के चलो, या फिर मुझे लगता है कि जो एजुकेशन का स्तर है उसका बेड़ा गर्क होने वाला है। अब यहाँ पर नेगेटिव चीज़ें भी देखने को मिल सकती हैं और पॉजिटिव चीज़ें भी देखने को मिल सकती हैं। आप लोगों के विचार में क्या आ रहा है, आप लोगों के मन में क्या आ रहा है, इस वीडियो के कमेंट सेक्शंस ऑन हैं और आप कमेंट करके अपने विचार इस निर्णय पर प्रस्तुत कर सकते हैं अगर ये अमल में आता है तो।
ये खबर जो आपको दे रहा हूं, ये खबर हो सकता है कि सत्य ना हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर शिक्षा मंत्रालय ने सहमति दे दी है तो बोर्ड ऑटोमेटिकली इस चीज़ को आसान कर देंगे, क्योंकि उनका फिर रिजल्ट और बेटर हो जाएगा। क्योंकि विद्यार्थी भी चाहता है कि बोझ हल्का हो और अब जो विद्यार्थी का गार्जियन है वो भी चाहता है कि बोझ हल्का हो। तो सिलेबस भी कम रहेगा और चांसेस भी दो रहेंगे, तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दे पाएंगे बोर्ड। तो मुझे लगता है पर्सनली कि अगर शिक्षा मंत्रालय इस बात पर सहमति देता है तो बोर्ड परीक्षाएं आपकी दो बार में हो सकती हैं। पहला अटेम्प्ट पहला मौका, दूसरा अटेम्प्ट दूसरा मौका, और जिस मौके में सबसे ज़्यादा स्कोर रहेगा वही स्कोर आपका आखिरी माना जाएगा। तो कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि आप लोगों में से बोर्ड में कौन-कौन है और कौन-कौन इस बार Class 10th और 12th की बोर्ड की परीक्षाएं देने वाला है। उन सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक। अगर ये चीज़ होती है तो आप बताइए इसका क्या नेगेटिव इंपैक्ट रहेगा या फिर पॉजिटिव इंपैक्ट रहेगा। इस टॉपिक पर वीडियो आपको अगला फिर से मिलेगा बहुत जल्दी। फिलहाल के लिए यही खबर है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।